हेलो गईज मैं अंकूर आप सभी का स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आई प्यों के रिगार्डिंग एक बहुत बड़ी न्यूज आई है एक सर्कलर आया है एनसी की तरफ से उसके बारे में काफी सरे लोग परिशान हैं काफी सरे लोग ये क्लियर नहीं है कि इससे रिटेलर्स को फाइदा है या नुकसान मुझे कया लगता है मेरा क्या अप Portuguese है और इससे लिंग आपको description में एक number मिल जाएगा देख सकतों यहां पे guys एक stock suggestion आज मेरे नजर में आया एक member ने मुझे याद दिलाया 800% का return दे चुका है पिसले सर्थ एक सालों है और यह हमने यहां देख सकते हो short term and long term position के नाम से दिया था कोचिन सिप्याड की बात कर रहा हूं यहां देख सकते हो JWL इसी हफते हमने मंदे को दिया था 4-5% परसन अगेन मिल चुका है यहां पे उसके साथ ही bank nifty में 140 point अगेन यहां देख सकते हो हुडगो में around 50% तक अगेन मिल चुका है आपको regularly यह चीज़े मिलती रहें ठीक है तो description में इसका लिंक नमबर एक पर मल जाएगा नमबर दो पर news channel का नमबर तीन पर instagram का link join जरूर कर लेना साथ में youtube channel भी subscribe करना मत भूलना तो guys चलिए अपनी news को start करते हैं detail में यहाँ पर इस कुछ चीज़ आपको ध्यान देनी है जो कि आपके सामने है जैसे कि divine power अभी जल्दी लिस्ट हुआ है 25 जून से 27 जून यहाँ पर आप देख सकते हो सभी IP उसका ठीक है और इसका जो प्राइसमेंट था वो 40 रुपीज का था लिस्ट हुआ है 155 पे 287 के प्रिमियम पे यानि कि 287 परसन अगेन इसने दिया है अगर जो श्रीवालिक पार की बात करूँ आपने सर्फ एक महिने में 4-5 SME आईपयो देख लिए जीपी को भी उनमें सेख है 298 परसन का रिटन दिया इसने लिस्टिंग के टाइम में तो 4-5 SME आईपयो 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 आई जिसमें बहुत शानदा रिटन देखने को मिला हमें ठीक है अब यहां पे में लाइन आप देखना अभी बहुर स्टील ट्यूब से एक आई 81 परसन का प्रिम्यम देखने को मिला था 425 का पास लिस्ट हुआ और यह फैबरी में था फैबरी के बाद कोई ऐसा आईपयो नहीं आया है जो 80 परसन 70 परसन 90 परसन अगेन दे पाए ठीक है हां 70 परसन के नीचे वाले आईपयो मुझे याद है बाकि आपको याद हो तो मु परसन के प्रिम्यम पर ठीक है और आप देखोगे ना तो यह कुछ ही आईपयो हैं जो जैनवरी में निकले हैं टाटा टेकलोजी जो की 140 परसन का प्रिम्यम पर लिस्ट हुआ था और हो हल्ला मज गया था पूरे मांकरेंड में कि भाई यह मैडनेस है यह वो है तो यहाँ आप देखोगे तो मेलन आईपयो में एक, दो, तीन ये, चौथा ये ठीक है मतलब फैबरी से लेके धिसंबर तक में सिफ तीन से चार ऐसे आईपयो आया हैं जिनमें 100% के आसपास का रिटन दिया है और सिर्फ एक महिने में ही यहाँ पे चार से पांच आईपयो आपने द बात फिलाल हो रही है, में लाइन पे भी मैं आउंगा, 90% होगा, यानि कि अब कोई भी SME IPO, अभी तो फिलाल मेरी नौलेज में यही है और यह PDF आप पूरा पढ़ोगे तो आपकी नौलेज में भी यही आएगा, कि यह सर्फ NSE ने किया है, ठीक है, BSE में जो लिस्ट होने ने पे ही लिस्ट होगा, ठीक है, यहाँ पे गईस ध्यान देने वाली बात है, कि इस चीद से मुझे नहीं लगता है, कि रीटेलर्स को फायता होगा, कैसे नहीं होगा, मैं आपको बताऊं, रीटेलर्स को IPO का अलट मिलता ही है, आप मैंसे काफी सारे लोग को भी मिलता पैसा बन जाता है, लेकिन इस से क्या हो गया, कि भई जिनको मिलता था, पैसा बनता था, उनका तो पैसा खतम, और खासकर रीटेलर्स का, बड़े प्लेजर तो चलो निकाली लेंगे, रीटेलर्स फसेंगे कहां, मानलो किसी IPO के एक्सपेक्टेड लिस्टिंग, अभी रिस की GMP है, वो भी फसेंगा इसमें, अब रीटेलर्स फसेंगे इस तरीके से, कि मानलो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बड़े प्लेयर्स गेम प्ले कर सकते हैं, बगाउज चोटे साइस का IP होता है, और इसमें मानलो उन्होंने 4-5 दिन लगवा दिया, तो भाई पैनिक होके आ बाई सेल होता है, ठीक है, प्री ओपनिंग में पहले हम जब गेन मिल जाता था, एक्सट कर जाते थे, अब मन नहीं होगा, क्योंकि भाई इसमें तो बहुत अच्छी डिमांड है, यह तो 1500-200% वाला IP हो था, आप तो 90% मिल रहा है, तो बाद में गेन मिल जाएगा, बड़ यहां पर मुझे लगता है, रिटेलर्स की तरह सोचे तो बाई नुकसान है, ठीक है, यहां पर बड़े प्लेयर्स तब भी फायदा उठा रहे थे, 200-200% में भी और अब भी फायदा उठाने वाले है, ठीक है, यहां पर एक चीस का आपको बता दूं, कि यह जो रूल जाना नहीं देगता है, ठीक है, तो मैंनलाइन आइप ओ में ऐसा कुछ भी नहीं है, उनको लगता है cp ko ya nsc की भाई मेनलाइन आइप्यों मैनिप्लेट नहीं हो रहे है, मैनिप्लेट अगर अगर चारह अगर्च अपना पैसा गवार में नहीं जो तो यह चीज फिर ऍैल लाइन अपयूर फार्मा चल रहा है बंसलवार चल रहा है ठीक है इनको बोलते हैं इनके उपर हमने एक वीडियो भी बना दी है अगर जो आपने नहीं देखी तो जाकर देख सकते हो इस आपके हिसाफ से क्या है वो मुझे comment करके चुरूर बताना ठीक है मेल नाइपएं में कोई चेंज नहीं है वैसफान गया साथ में अगर जो कुछ कूछ पूछ पूछ सकते हो अगले करते हो जाउड़े से बिल आख कोचार वाचन है